डियर स्टूडेंट्स मैं Jyoti Saxena MS college Bikaner से। स्टूडेंट्स हम आपसे नगर निगम के बारे में बात कर रहे थे। नगर निगम और नगर परिषद में क्या डिफरेंस है और इनमें क्या सिमिलरिटी है? आज हम बात करेंगे नगर निगम की विशेषताएँ क्या क्या होती हैं। नगर निगम की पहली विशेषता है कि नगर निगम का स्थापना किसी न किसी अधिनियम के द्वारा ही की जा सकती है। बिना अधिनियम के हम नगर निगम को नहीं बना सकते। राज्यों में नगर निगम का निर्माण राज्य की व्यवस्थापिका के द्वारा और केंद्र शासित प्रदेशों में नगर निगम का निर्माण संसद के अधिनियम द्वारा किया जाता है। दूसरा है, नगर निगम को चार्टर के रूप में स्थानीय क्षेत्र में रहने वाली जनता पर शासन करने का अधिकार है। नगर निगम एक निगमित निकाय है। इसका अर्थ है नगर निगम की अपनी मोहर होती है। नगर निगम अपने नाम से किसी भी कोर्ट में केस कर सकती है और कोई भी नगर निगम के विरुद्ध केस कर सकता है। नेक्स्ट है स्वायत्तता। नगर निगम की सबसे अच्छी विशेषता ये है कि इसे वित्तीय और सामान्य प्रशासन को लेकर बहुत ज़्यादा स्वायत्तता मिली हुई है। राज्य प्रशासन इसके रोज़ के काम में कोई इंटरफेरेंस नहीं करता। ये अपने कार्यक्रम, योजनाएँ बनाने में काफ़ी हद तक इन्हें स्वायत्तता या स्वतंत्रता मिली होती है। नेक्स्ट है पृथक्करण। नगर निगम में कार्यकारी और विमर्शकारी संस्थाओं अलग अलग होती हैं, यानी दोनों ही अलग अलग रहकर अपना काम करते हैं। साथ ही नगर निगम में जब इसका अधिनियम होता है तो उस अधिनियम में निगम कैसे बनेगा, उसकी में शक्तियाँ क्या क्या होगी, निगम के अधिकारियों में हम शक्तियों का बंटवारा कैसे करेंगे, निगम की भौगोलिक सीमाएँ कितनी होगी, इन सब बातों का भी उल्लेख होता है। निगम में को स्वतंत्रता होती है, लेकिन फिर भी इस पर राज्य का नियंत्रण होता है, क्योंकि कई बार पार्षद, अध्यक्ष और आयुक्त निरंकुश हो सकते हैं। राज्य उन्हें वित्तीय और सामान्य प्रशासन के मामले में आदेश निर्देश दे सकता है और उन पर नियंत्रण भी लगा सकता है। चौहत्तरवें संविधान संशोधन में ये कहा था कि बड़े नगर निगम में, नगरीय क्षेत्र में नगर निगम बनेगा, लेकिन वहाँ पर कितनी जनसंख्या होगी, उनका घनत्व क्या होगा, राजस्व क्या होगा, ये साथ ही उनके नियोजन का प्रतिशत क्या होगा, राज्यपाल, राज्य के राज्यपाल द्वारा इन सभी पहलुओं के आधार पर एक लोक सूचना दी जाती है, जिसके द्वारा नगर निगम की स्थापना की जाती है। नगर निगम का निर्माण करते समय कुछ ऐसे पॉइंट हैं जिन्हें हमें ध्यान में रखना होगा। वो है, जहाँ हम नगर निगम बना रहे हैं, वो क्षेत्र बहुत घना बसा हुआ होना चाहिए। नगर परिषद समुचित विकसित हो और उसके आगे भी विकास की संभावना होनी चाहिए। जहाँ हम नगर निगम बना रहे हैं, उस जगह जनता चाहती हो या जनता चाहती हो कि वहाँ पर नगर निगम बने। वहाँ की जनता ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स को वहन करने की उसमें कैपेसिटी होनी चाहिए। नगर परिषद की वित्तीय स्थिति अच्छी होनी चाहिए और भविष्य में और भी अच्छी होने की संभावना होनी चाहिए। ये कुछ पॉइंट हैं जिनके बेस पर हम कह सकते हैं कि हम वहाँ पर नगर निगम बना सकते हैं। भारत में जब हम नगर निगम या म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का निर्माण करते हैं तो उसमें जो बेसिक चीज़ें होती हैं वो होती हैं परिषद, मेयर और उप मेयर, नगर आयुक्त या निगम आयुक्त, नगर निगम की समितियाँ। सबसे पहले हम बात करते हैं आज नगर निगम की परिषद के द्वारा, के बारे में। चौहत्तरवें संविधान संशोधन में ये कहा गया था कि हर नगर निगम क्षेत्र को कुछ निर्वाचन क्षेत्रों में बांट दिया जाएगा, जो वार्ड कहलाएँगे और हर वार्ड से प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा सदस्य चुने जाएँगे। इस प्रकार नगर निगम में जनता द्वारा जो निर्वाचित सदस्य चुनकर आए, वो सदस्य होते हैं। भारत में गुजरात पहला ऐसा स्टेट है जहाँ 2009 में स्थानीय संस्थाओं में मतदान कंपलसरी कर दिया गया था। इसके अलावा कुछ ऐसे व्यक्ति भी नगर पर, निगम की परिषद के सदस्य होते हैं जो वहाँ के विधानमंडल द्वारा जिनके बारे में कहा जाता है और उन्हें सदस्यता दी जाती है। वो सदस्य होते हैं नगर पालिका के प्रशासन में अनुभव रखने वाले व्यक्ति, लेकिन ये मतदान नहीं कर सकते। लोकसभा और विधानसभा के वो सदस्य जो नगर निगम क्षेत्र में अपने निर्वाचन क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं। नगर निगम के निर्वाचक के रूप में पंजीकृत राज्यसभा के सदस्य या फिर राज्य की विधान परिषद के सदस्य भी इसके सदस्य हो सकते हैं। वार्ड समितियों के अलावा राज्य विधानमंडल के द्वारा बनी समितियों के सभापति।
नगर निगम में जब जनता द्वारा नागरिकों को चुनकर भेजा जाता है सदस्यों को तो उन्हें पार्षद कहते हैं। इन पार्षदों के अलावा कुछ और सदस्य होते हैं जिन्हें एल्डरमैन कहते हैं। एल्डरमैन वो व्यक्ति होते हैं जिन्हें चुनाव लड़ना अच्छा नहीं लगता, लेकिन उनकी अनुभव, उनकी उपयोगिता, उनकी शानदार पर्सनैलिटी या छवि के कारण परिषद में उन्हें सदस्यता दी जाती है। इसमें महिलाओं और पुरुषों को प्रतिनिधित्व दिया जाता है। ऐसे लोगों को परिषद में विशेष स्थान दिया जाता है। दिल्ली और कोलकाता नगर निगम में निर्वाचित सदस्यों की संख्या सौ सौ है। दिल्ली में छः और कोलकाता में पाँच एल्डरमैन सदस्य हैं। राजस्थान में एल्डरमैन की व्यवस्था नहीं है, लेकिन फिर भी तीन तीन सदस्यों को नगर निगम, जिन्हें नगरीय शासन का विशेष अनुभव हो, उन्हें स्थान देता है। नगर निगम में परिषद की कुल सदस्य संख्या निगम के क्षेत्र की जनसंख्या के आधार पर निर्भर करती है। निर, इन पार्षदों के अलावा नगर निगम में एक विधानसभा सदस्य, एक लोकसभा सदस्य, नगर पालिका प्रशासन का अनुभव रखने वाले तीन व्यक्तियों को राज्य सरकार अधिसूचना द्वारा उनका नाम भेज सकती है, लेकिन इन्हें परिषद की बैठकों में कोई भी मतदान करने का अधिकार नहीं है। निर्दलीय उम्मीदवार को नामांकन भरने के लिए कम से कम दस प्रस्तावक लाने की ज़रूरत है। उम्मीदवार और प्रस्तावक उसी क्षेत्र के निवासी होने चाहिए जहाँ से चुनाव लड़ा जा रहा है। कल ये टॉपिक बच्चों कंटिन्यू रहेगा। Thank you.